Hello friends, welcome again on my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Aliasing के बारे में। तो बेसिकली Aliasing क्या होती है या फिर column Aliasing क्या होती है, इसमें हम क्या करते हैं, अपने कॉलम को एक टेम्परेरी नेम देते हैं, ठीक है, या फिर न्यू नेम देते हैं। न्यू नेम का मतलब कि वो जो नेम है वो परमानेंटली सेव नहीं होता, वो सिर्फ एक टेम्परेरी नेम होता है हमारे कॉलम का। तो बेसिकली हम इसको यूज़ क्यों करते हैं, let suppose अगर हमारे कॉलम का कोई नेम, हमारा जो नेम है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड नेम है किसी कॉलम का, तो उसको टेम्परेरी बेसिस पे डिस्प्ले करवाने के लिए हम उस कॉलम को न्यू नेम देते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं column Aliasing. चलिए मैं आपको सिंपल एक एग्जांपल के थ्रू इसको समझाता हूँ। Let's say अगर मैं इसको, हमारे पास जो स्टूडेंट टेबल है इसके अगर डेटा को डिस्प्ले करूँ तो हमारे पास ये डेटा है, ठीक है, यहाँ पे मार्क्स है। तो अगर मैं let's suppose अगर मैं यहाँ पे क्या करूँ, अगर मैं हर जितने भी हमारे मार्क्स हैं उसमें टेन टेन प्लस कर दूँ, ठीक है, तो वो हमारा एक सेपरेट कॉलम बन जाएगा। तो उसको अगर मैं डिस्प्ले करवाना चाहूँ और उसको एक परमा एक टेम्परेरी नेम देना चाहूँ तो उसको मैं कर सकता हूँ by using the column aliasing, ठीक है। तो मैं उसको कैसे करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा सिलेक्ट मार्क्स, ठीक है, और यहाँ पे कॉमा डालकर लिखूंगा मार्क्स प्लस टेन, ठीक है, सिलेक्ट मार्क्स और मार्क मार्क्स प्लस टेन, यहाँ पे लिखूंगा एज, एज कीवर्ड, और एज के बाद यहाँ पे मैं लिखूंगा अपने कॉलम का नेम, और यहाँ पे मैं लिखूंगा let's say new या फिर ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है, total marks, total underscore marks, ठीक है, सिलेक्ट मार्क्स कॉमा डालकर मार्क्स प्लस टेन, मतलब कि यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, जितने भी मार्क्स हैं उनमें टेन प्लस कर रहा हूँ एज टोटल मार्क्स। तो जब भी हम एज लगाते हैं उसके बाद जो भी हम लिखते हैं वो हमारे न्यू कॉलम का नेम होता है, मतलब कि एज कीवर्ड के थ्रू हम यहाँ पे Column Aliasing परफॉर्म करते हैं अपने MySQL के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा select marks comma marks plus ten as total marks from अपने टेबल का नाम which is student, ठीक है। जैसे इसको मैं रन करूंगा, ये देखिए हमारे पास जो है टोटल मार्क्स नाम का एक कॉलम क्रिएट हो चुका है, ठीक है। ये एक कोई न्यू कॉलम नहीं जनरेट हुआ हमारे टेबल में, हमारे टेबल में जो हमारे पुराना रिकॉर्ड है वो ही रहेगा, पुराने कॉलम से वो ही रहेंगे। ये सिर्फ एक टेम्परेरी कॉलम जनरेट हुआ है, और ये जो टोटल मार्क्स है ये हमने एक टेम्परेरी नेम क्रिएट किया है अपने कॉलम का, ठीक है जी। तो ये देखिए हमारे मार्क्स इतने हैं और उनमें सभी में टेन टेन प्लस होकर हमारे पास ये टोटल मार्क्स नाम का यहाँ पे कॉलम क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अगर मैं दोबारा से टेबल को डिस्प्ले कराऊं तो ये जो कॉलम है ये हमारे टेबल में नहीं सेव होगा, टेबल में वही रिकॉर्ड रहेगा जो हमारे पुराने टेबल में था। ये सिर्फ एक टेम्परेरी हमारा कॉलम क्रिएट हुआ है। अगर मैं आपको यहाँ पे स्टूडेंट टेबल दिखाऊं तो ये देखिए यहाँ पे टोटल मार्क्स नाम का कोई भी कॉलम नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ हमारा एक टेम्परेरी कॉलम क्रिएट होता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे सिर्फ एक टेम्परेरी कॉलम ही ये जनरेट हुआ है, ये परमानेंट हमारे टेबल में स्टोर नहीं होगा, ठीक है। तो एक तो हम एज कीवर्ड का यूज करके ऐसे कर सकते हैं Column Aliasing, ठीक है।
सेकंड मेथड हमारे पास क्या है column aliasing परफॉर्म करने का। अगर मैं एज कीवर्ड का यूज ना करूं, एज कीवर्ड का यूज ना करूं तो यहाँ पे मैं मुझे कोट्स के अंदर अपने कॉलम का नेम देना होगा, ठीक है, ऐसे। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा सिलेक्ट मार्क्स, मार्क्स प्लस टेन और यहाँ पे कोट्स के अंदर लिखूंगा टोटल मार्क्स फ्रॉम स्टूडेंट। अगर मैं इसको यहाँ पे इस क्वेरी को यहाँ से रन करूँ तो भी हमारे पास ये देखिए सेम ही आउटपुट आ रही है, ठीक है। अगर मैं कोट्स के अंदर अपना कॉलम का नेम दे रहा हूँ तो यहाँ पे मैं स्पेस भी दे सकता हूँ, ठीक है। टोटल मार्क्स इसमें मैं स्पेस भी दे सकता हूँ, लेकिन अगर मैं एज कीवर्ड का यूज करूँ, ठीक है, अगर मैं इसको यहाँ से रन करूँ तो ये देखिए यहाँ पे स्पेस आ रही है और टोटल और मार्क्स अलग अलग आ रहे हैं, इसमें अंडरस्कोर नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एज कीवर्ड का यूज करूँ, ऐसे करके देखते हैं कि ऐसे परफॉर्म होती है Aliasing या नहीं होती। हाँ, तो ऐसे भी परफॉर्म हो रही है हमारी Aliasing, ठीक है। एज एज का भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो और उसके साथ कोट्स में भी यहाँ पे वैल्यू दे सकते हो। लेकिन अगर मैं एज के बाद यहाँ पे कोट्स में वैल्यू ना दूं, एज के बाद यहाँ पे मैं कोट्स में वैल्यू ना दूं तो यहाँ पे मैं कॉलम का नेम ऐसे स्पेस में नहीं दे सकता। अगर मैं एज कीवर्ड का यूज कर रहा हूँ और कॉलम का नेम कोट्स के अंदर नहीं दे रहा तो यहाँ पे ऐसे मैं स्पेस इसके बीच में नहीं दे सकता। अगर मैं स्पेस देना चाहता हूँ तो मुझे इसको कोट्स के अंदर ही सारे को लिखना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं ऐसे करूँ तो I think ये हमें एरर देगा। हाँ, ये देखिए ये बोला you have an error in your SQL syntax, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे स्पेस देना चाहता हूँ तो मुझे यहाँ पे इसको कोट्स के अंदर देना पड़ेगा, तब भी ये स्पेस हमें अलाउ करेगा, ठीक है। अगर मैं इसको रन करूँ तो ये देखिए अभी हमारे पास स्पेस यहाँ पे आ रही है। So this is the concept of column aliasing. तो Aliasing का यूज करके हम क्या करते हैं, एक टेम्परेरी अपना कॉलम जनरेट करते हैं और उसका एक टेम्परेरी नेम होता है जिसको हम बोलते हैं column Aliasing, ठीक है जी। तो I hope आपका ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और प्लीज़ बेल आइकन को हिट कर लेना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए। Thank you for watching.